नमस्कार, स्वागत है आपका india tv देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ प्राची पाराशर। 2024 की लड़ाई से 200 दिन पहले देश में एक नया एजेंडा चल रहा है। मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने वाला मोदी रोको मोर्चा आज संसद में चर्चा से दूर पॉलिटिकल टूर पर है। 16 दलों के 20 सांसद आज मणिपुर पहुँच रहे हैं। सवाल यह है कि यह मोर्चा मणिपुर के लोगों को समझाने गया है या मणिपुर जलाने गया है। विपक्ष के मन में आजकल सिर्फ एक एजेंडा चल रहा है, किसी भी तरह मोदी हटाओ। लेकिन क्या विपक्ष के सियासी टूर से इंडिया नाम से बना मोदी विरोधी मोर्चा वोटर को अपने करीब खींच पाएगा? अगर आज चुनाव हुए तो फैसला किसके पक्ष में जाएगा? देश का मिजाज जानने और वोटर की आवाज सुनने के लिए india tv सीएनएक्स ने सबसे बड़ा ओपिनियन पोल किया है। देश में नया मोर्चा बनने, मणिपुर में महिलाओं को निर्वस्त्र करने और मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आने के बाद का हुए इस ओपिनियन पोल से देश का क्या मूड है ये पता चला है। वोटर ने मोदी और विपक्ष के लिए क्या फरमान जारी किया है ये सब हम आपको बताएँगे। तो देश का मिजाज आपको बताएँ, मणिपुर का ओपिनियन पोल आपको दिखाएँ, उससे पहले इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे देते हैं। थोड़ी ही देर में विपक्षी दलों का मोर्चा मणिपुर पहुँचने वाला है। मोदी के विरोध में बने इंडिया गठबंधन के इस मोर्चे में 20 सांसद शामिल हैं। ये 16 दलों के सांसद मोर्चा बनाकर मणिपुर पहुँचे हैं। विपक्ष का ही डेलीगेशन मणिपुर के हालात की जानकारी लेगा, लेकिन मेन एजेंडा मोदी सरकार को घेरना है। आपको बता दें कि मणिपुर को लेकर लगातार विपक्ष हंगामा कर रहा है, संसद ठप है, अविश्वास प्रस्ताव मणिपुर को लेकर आ चुका है और अब 20 सांसदों का ये जो डेलीगेशन है वो मणिपुर पहुँच चुका है। मणिपुर के हालातों की जानकारी ये 20 सांसद लेंगे, जानकारी जुटाएँगे, जिसके बिहाफ पर मोदी सरकार को भी घेरा जाएगा, केंद्र सरकार को घेरा जाएगा। तो मणिपुर के हालात को लेकर अभी एक तरफ सियासत जहाँ जमकर जारी है, तो मणिपुर का ओपिनियन पोल भी सामने आ चुका है। कुल 2 सीट है मणिपुर में और इसका ओपिनियन पोल ये कहता है कि अगर आज चुनाव हो जाते हैं तो एनडीए के खाते में एक भी सीट नहीं जाएगी, जबकि इंडिया जो कि गठबंधन नया नया बना है एनडीए के खिलाफ, उसके खाते में पूरी 2 सीटें जाएँगी। यानी एनडीए यहां पर खाता नहीं खोल पाएगी, नुकसान एनडीए को होगा, फायदा इंडिया को होता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से मणिपुर का मसला पूरे देश में इस वक्त छाया हुआ है, जिस तरीके से मणिपुर की हिंसा को लेकर मौजूदा सरकार सवालों के घेरे में है, एक वीडियो ने सबको सन्न कर दिया, उसके बाद अगर आज चुनाव हो जाते हैं तो ओपिनियन पोल ये कहता है कि खाता नहीं खुलेगा एनडीए का। लेकिन वहीं आप अगर वोट प्रतिशत को समझेंगे तो सैंतालीस फीसदी वोट एनडीए को मिल सकता है अगर आज चुनाव होते हैं तो। इंडिया की अगर आप बात करेंगे तो बत्तीस फीसदी वोट शेयर इंडिया के खाते में जा सकता है। अन्य की अगर बात करें तो अन्य के खाते में इक्कीस फीसदी वोट शेयर जा सकता है अगर आज चुनाव हो जाते हैं तो।
इस स्थिति ये बन सकती है। मणिपुर में कौन आगे कौन पीछे, ये हम आपको बता देते हैं। 2019 का नतीजा ये था कि बीजेपी ने एक सीट जीती थी, कांग्रेस के खाते में एक भी सीट नहीं गई थी, एनपीएफ ने एक सीट जीती थी। लेकिन 2024 का जो अभी ताजा ताजा अनुमान आया है उसके मुताबिक एक सीट का नुकसान भारतीय जनता पार्टी को हो रहा है, क्योंकि एक भी सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में नहीं जाएगी, एनडीए के खाते में नहीं जाएगी। अगर आज चुनाव हो जाते हैं तो दो सीट का फायदा यहां पर कांग्रेस को हो रहा है। पिछली बार कांग्रेस खाता नहीं खोल पाई थी, लेकिन इस बार दो सीटें कांग्रेस को मिल सकती हैं। एक सीट का जो नुकसान है वो एनपीएफ को भी होता हुआ नजर आ रहा है। तो फिलहाल मणिपुर का मुद्दा पूरे देश में छाया हुआ है। मणिपुर हिंसा ने मौजूदा सरकार को सवालों में लाकर खड़ा कर दिया है। मणिपुर में हुई हिंसा के बाद एक वीडियो सामने आया, देश भर में इसकी चर्चा हुई और उसके बाद अगर आज ओपिनियन पोल होते हैं तो क्या नतीजा होगा वो हम आपको बता रहे हैं। अब मणिपुर में किसे कितने वोट मिल रहे हैं या 2019 के नतीजों से अगर कंपैरिजन करें तो ये क्या बताता है। बीजेपी को 2019 में चौंतीस दशमलव तीन तीन फीसदी वोट प्रतिशत मिला था, यानी वोट शेयर इनके हिस्से में गया था। 2024 में जो अनुमान है वो ये है कि सत्रह दशमलव छह दो फीसद, यानी गिरावट है यहां पर। आप देखिए सोलह फीसदी का नुकसान हो रहा है भारतीय जनता पार्टी को। वहीं अगर आप कांग्रेस की बात करेंगे तो कांग्रेस को 2019 में चौबीस दशमलव सात एक फीसदी वोट शेयर गया था। 2024 का अनुमान ये कहता है, हमारा ओपिनियन पोल ये कहता है कि अगर आज चुनाव हो जाते हैं तो बत्तीस दशमलव दो सात फीसदी, यानी यहां इजाफा है कांग्रेस के वोट शेयर में, तकरीबन सात फीसदी वोट जो है वो बढ़ रहे हैं कांग्रेस के। एनपीएफ की अगर आप बात करेंगे तो एनपीएफ को 2019 में बाईस दशमलव पांच पांच फीसदी वोट मिला था, जो कि अब बारह फीसदी हो गया है, यानी यहां भी नुकसान हो रहा है। मोदी ने पूर्वोत्तर से कैसे अलगाववाद को दूर किया है, ओपिनियन पोल के बाद अब आइए आपको ये हम समझा देते हैं कि अभी तक कितना काम मोदी सरकार ने किया है नॉर्थ ईस्ट में। 2005 और 2013 की अगर हम बात करें तो नागरिकों की मौत, सुरक्षा बलों की मौत, आतंकवादी घटनाएं कुछ इस तरीके से हैं। बयासी फीसदी की कमी आई है नागरिकों की मौत में। आप सुरक्षा बलों की मौत की बात करेंगे तो बासठ फीसदी की कमी आई है 2014 से 2022 तक का ये आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं जब से मोदी सरकार सत्ता में आई है। आतंकवादी घटनाएं, उसमें अड़सठ फीसदी की कमी आई है। तो जिस काम का जिक्र भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया जाता है वो काम आंकड़ों में भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, क्योंकि 2005 से 2013 के बीच, 2014 और 2022 के बीच को आप अगर कंपैरिजन करेंगे तो ये कमी आ रही है। नागरिकों की मौत बयासी फीसदी कम हुई है और इन सब के बीच मणिपुर की हिंसा का जो मामला है वो लगातार सुर्खियों में है। इसको लेकर मौजूदा सरकार को घेरने की कोशिश की जा रही है और आज एक डेलीगेशन विपक्षी सांसदों का मणिपुर पहुंच रहा है मणिपुर की हालातों का जायजा लेने के लिए। लेकिन ओपिनियन पोल ने यह बता दिया है कि फिलहाल अगर मणिपुर में आज चुनाव हो जाते हैं तो एनडीए को यहां पर नुकसान होगा। दोनों की दोनों सीटें एनडीए के खाते में नहीं जाएंगी, ये इंडिया के खाते में जाएंगी, नए गठबंधन के खाते में जाएंगी। सीधे सीधे तौर पर कांग्रेस को फायदा हो रहा है। मेरे साथ दो खास मेहमान इस वक्त स्टूडियो में जुड़ गए हैं। हमारे साथ है भारतीय जनता पार्टी से डॉक्टर अजय आलोक, हमारे साथ कांग्रेस से हैं अभय दुबे जी। बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का। मैं शुरुआत डॉक्टर अजय आलोक जी आपसे कर रही हूं। आप लोग लाख कहते रहिए मणिपुर या नॉर्थ ईस्ट में आपने बहुत काम किया है, लेकिन फिलहाल ओपिनियन पोल भी ये रिफ्लेक्ट कर रहा है। बीते कुछ दिनों में जिस तरीके की सियासत हुई है उसने भी आपको सवालों के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया है कि आपको मणिपुर में तो नुकसान हो रहा है पूरी दो सीटों का।
देखिए, ऐसी बात है कि मणिपुर में जितना हमने किया है वो मणिपुर की जनता भी जानती है। आज का ओपिनियन पोल निश्चित तौर पे जब वेदना भड़कती है और लोगों की मानसिक अवस्था में गुस्सा रहता है तो स्वाभाविक है कि वो गुस्सा सरकार पे ही निकलता है कि व्यवस्था क्यों इतनी बिगड़ी कि पिछले अस्सी दिन से चीज़ें वहाँ पे काफ़ी तनावपूर्ण है। उसको हम बिल्कुल अपने तरीके से शांतिपूर्वक बनाने की कोशिश कर रहे हैं और शांति आ भी रही है। 18 जुलाई से किसी की मौत नहीं हुई है, तनाव में भी कमी आ रही है, लेकिन तनाव अभी बरकरार है, जिसके लिए कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हर तरफ से सरकार अपने प्रयास कर रही है और निश्चित तौर पे ये प्रयास रंग लाएंगे। चुनाव में भी आठ नौ महीने की देरी है, तो मुझे नहीं लगता है कि ग्राउंड पे ये स्थिति एक डेढ़ महीने के बाद होगी, दो महीने के बाद होगी। हाँ, एक सरकार की तरह हमारी जिम्मेदारी है कि हम हर तरफ से वहाँ पे शांति बहाल करें और लोगों में आपस सौहार्द पैदा हो और किस तरह से हिल और प्लेन्स की दूरी हम कम कर सकें। मोदी जी की यही कोशिश है कि चाहे नगा हो, चाहे कुकी हो, चाहे मैती हो, सब आपस में सौहार्द बना के आराम से एक रास्ता निकाल के मणिपुर को भी प्रगति पे ले जाना है और देश को भी प्रगति पे ले जाना है। यही एनडीए सरकार का मोटिव है। हम उन लोगों में से नहीं है जो सिर्फ एक कम्युनिटी के जख्म पे जाके मरहम लगाएंगे, जिस तरह से राहुल गांधी जी ने किया कि जब गए तो सिर्फ कुकी संप्रदाय से मिलकर लौट आए, मैतियों के यहाँ झांकने भी नहीं गए। ऐसे नहीं होता है, मलहम लगाया ऐसे नहीं आता है। जख्मों पे, हर जख्म पे मलहम लगाना पड़ेगा। चुन के ज-, हाँ।
आज भी जा रहे हैं, 20 सांसद जा रहे हैं, वो कह रहे हैं आपकी नाकामी है। और देखिए इतने दिनों से जो मणिपुर में हिंसा हुई और जिस तरीके से चुप्पी रही सरकार की, अजय आलोक जी सवालों के घेरे में तो आप आएंगे, वहां के सीएम की भूमिका सवालों के घेरे में आएगी कि सीएम क्या कर रहे थे।
देखिए, ऐसा है कि चार तारीख से हिंसा हुई है, छह तारीख से गृह मंत्री खुद वहां चले गए। उसके अलावा केंद्र ने दो दो स्पेशल एडवाइजर सीएम के लिए नियुक्त किए हैं जो डायरेक्टली पीएमओ और गृह मंत्रालय को रिपोर्ट कर रहा है। हर घटना की नजर रखी जा रही है, ऐसी नहीं कमी आई है। और ये मणिपुर का इतिहास कोई आज का इतिहास नहीं है कि आज हो गया है। मणिपुर में ये चल रहा है, ये संघर्ष, रेशियल संघर्ष जिसे कहेंगे, अंतर्जातीय संघर्ष, ये पिछले सौ वर्षों की कहानी है। इतिहास की गलतियों से सबक लिख सीख के आज वर्तमान में अगर उस पर काम नहीं करेंगे तो भविष्य में कभी भी अच्छा फल नहीं मिलेगा। उसी का ये फल है कि वीरेंद्र सिंह के नेतृत्व में दोबारा सरकार बनी, मणिपुर की जनता ने हम पर भरोसा दिखाया। आज का जो ओपिनियन पोल है वो गुस्सा रिफ्लेक्ट कर रहा है। यकीन मानिए ये स्थिति सुधरते ही जो अगले दस पंद्रह दिन में बहुत हद तक सुधर जाएंगी, वापस एक एक चीज ठीक होगी और ये आपका ये ओपिनियन पोल बदलने में एक दिन से ज्यादा का समय नहीं लगेगा।
ठीक है। अभय दुबे जी, क्या इसी चीज का इंतजार विपक्ष कर रहा था या फिर मणिपुर एक ऐसा मुद्दा विपक्ष के लिहाज से हो गया है जिससे 2024 में आप लोग अपनी जमीन भी तलाश रहे हैं, आपको लग रहा है कि 2024 में इससे आपको फायदा हो सकता है? क्योंकि फिलहाल ओपिनियन पोल तो ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि वहां की जनता इंडिया गठबंधन पर ज्यादा भरोसा कर रही है।
तुम और नहीं छल छंद करो, इस नाटक में क्या रखा है, ये खेल तमाशा बंद करो। सचमुच में तुम खलनायक हो, नायक का सिर्फ मुखौटा है, अभिनय में महाछलावा है, अभियान बहुत ही छोटा है। मैं मणिपुर की इस घटना को इन संदर्भों में देखना ही नहीं चाहता राजनीतिक नफे नुकसान के दृष्टिकोण से। ये देश का बहुत बड़ा नुकसान है और मुझे दुख इस बात का है सबसे बड़ा कि मेरे देश के प्रधानमंत्री अमेरिका की संसद में जाकर अपना उद्बोधन दे सकते हैं। समूचे देश और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता गर्व से कहते थे कि प्रधानमंत्री देखिए अमेरिका के दोनों सदनों को, संयुक्त सदन को संबोधित कर रहे हैं, लेकिन उनके पास समय नहीं है मेरी देश की पार्लियामेंट में बात करने का। प्रधानमंत्री जी के पास समय है कि वो नवाज शरीफ को जाकर पाकिस्तान में गले लगा लें, वो मैक्रॉन को जाकर फ्रांस में गले लगा लें, वो ट्रंप को गले लगा लें, मगर मणिपुर की जनता को गले लगाने का उनके पास समय नहीं है। प्रधानमंत्री जी के पास अपनी राजनीतिक सत्ता की भूख मिटाने के लिए ये वक्त है कि गुजरात में चुनाव हो तो दो मुख्यमंत्री बदल दें, उत्तराखंड में तीन मुख्यमंत्री बदल दें, कर्नाटका में दो मुख्यमंत्री बदल दें, मगर वो मुख्यमंत्री जिसकी वजह से आज समूचा मणिपुर त्राहिमाम कर रहा है, उसके खिलाफ एक्शन लेने का वक्त हमारे प्रधानमंत्री जी के पास नहीं। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये भारतीय जनता पार्टी के विधायक कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी हम आपके द्वार पर आए लेकिन आपने मिलने का वक्त नहीं दिया, और वहां राज्य प्रायोजित हिंसा है जो कराई जा रही है प्रधानमंत्री जी, लेकिन आपने उसका संज्ञान नहीं लिया। 25 मई से ministry of external external affairs के राज्य मंत्री गुहार लगा रहे हैं कि मेरा घर जला दिया जाएगा प्रधानमंत्री जी, यहां परिस्थितियां बहुत प्रतिकूल है, मगर प्रधानमंत्री जी ने उस बात का संज्ञान नहीं लिया। वहां भारतीय जनता पार्टी के विधायक को करंट लगाया गया, अभी उसको लकवा हो गया, दो दिन पहले की ये सूचना है, दिल्ली में भर्ती कराया गया था। आप वेदना तो देखिए, जिस सैनिक ने अपने प्राणों को आहूत करने के लिए कारगिल की सीमा पर सर्वस्व न्यौछावर करता है, उसकी पत्नी के साथ इतना नृशंस दुष्कृत्य जो हम सब लोगों ने टेलीविजन पर देखा कि निर्वस्त्र करके घुमाया गया।
जी
वहां 80 साल के हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की पत्नी को जिंदा जला दिया गया, लेकिन प्रधानमंत्री जी का दिल नहीं पसीजा। वो बोलना भी नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि अगर प्रधानमंत्री जी बोलेंगे तो उनकी छवि पर आंच आएगी। मणिपुर जलता हो जल जाए, मगर प्रधानमंत्री जी की छवि पर आंच ना आए। मुझे बहुत दुख है हमारे प्रधानमंत्री जी के इस व्यवहार पर, उनके वक्तव्य और व्यवहार में जमीन और आसमान का अंतर है।
ठीक है, मणिपुर का इतिहास क्या है, मणिपुर कैसे जल रहा है, इस पर भी मैं चर्चा करूंगी, लेकिन उससे पहले जो सवाल उठाए हैं अभय दुबे जी ने, ये सवाल तो अजय आलोक जी पूरा देश पूछ रहा है कि ये चुप्पी कब टूटेगी, ये खामोशी कब टूटेगी? प्रधानमंत्री को बोलने की मांग अगर विपक्ष कर रहा है तो उसमें गलत क्या है?
सबसे पहली बात कि मैं ये कहूँगा कि कांग्रेस के प्रवक्ताओं को कारगिल का नाम नहीं लेना चाहिए। अभी एक कांग्रेस की प्रवक्ता थी एक दो दिन पहले, उनको मैं बुल प्रवक्ता कहता हूँ कांग्रेस की, हमेशा सबको मारने को तैयार रहती हैं। तो बुल प्रवक्ता जी ऐसे करके खड़ी हो गई, कारगिल के शहीदों को कुछ नहीं किया। अरे आपको कारगिल की इज्जत है। और उसी दिन राशिद अलवी का बयान था कि कारगिल दिवस हम क्यों सेलिब्रेट करें, कारगिल दिवस सेलिब्रेट करने की चीज़ नहीं है। 2004 से लेकर 9 तक कारगिल विजय दिवस सप्रंग की सरकार ने कभी मनाया नहीं, ये कारगिल का नाम लेते हैं। अभिनय की दुकान में जाके सारे कांग्रेसियों को बैठ जाना चाहिए, क्योंकि इनसे ज़्यादा अभिनय कोई करता नहीं। देखिए कितना अभिनय कर करके बोल रहे थे अभय जी, हमारे निशंस निशंसता को मैंने देख लिया, हमारे प्रधानमंत्री जी इसको गले लगा सकते हैं, उसको गले लगा सकते हैं, उसको गले, अरे प्रधानमंत्री जी पूरे देश को गले लगाते हैं। देश क्या है आप लोग मानते हैं? आप लोग तो इस भारत को देश ही नहीं मानते हैं। आपके नेता कहते हैं कि भारत एक देश नहीं है, it's a union of states. क्या बात कर रहे हैं आप, देश देश देश। ये नाटक और नौटंकी करना बंद कीजिए। मणिपुर जो हो रहा है इसमें आपकी भूमिका है, ये क्यों नहीं मानते हैं? एक हाईकोर्ट की टिप्पणी के बाद कैसे अचानक 2000 लोग इकट्ठे होकर गांव पर अटैक कर देते हैं? भाई जी जवाब दीजिए आप, जवाब आपको देना पड़ेगा। कैसे हो जाता है कि संसद सत्र शुरू होना है और कांग्रेसी प्रवक्ता कहते हैं वीडियो रिलीज हुआ इसलिए क्योंकि मणिपुर में नेट बंद था। कांग्रेस को कैसे पता चला कि आज वीडियो रिलीज होनी है? भूमिका आपकी कहां है? सीबीआई में इंक्वायरी गई है ना, सबकी संदिग्ध भूमिका वापस खुल खुल के कल ही निकल के आएगी, बचेंगे नहीं आप न। किसने दिया था कुकी लैंड का नारा? आई बीबो सिंह आपके मुख्यमंत्री, 2012 में कुकी लैंड का नारा किसने दिया था? आपके मुख्यमंत्री ने दिया था। दिमाग में बैठा दिया अलगाववाद पैदा कर करके पूरे नॉर्थ ईस्ट को। आपकी पॉलिसी क्या थी नॉर्थ ईस्ट की साहब? Isolate last and least and convert. तुष्टिकरण, ईसाई तुष्टिकरण करते करते मणिपुर को बर्बाद कर दिया आप लोगों ने। मणिपुर ही नहीं, पूरे नॉर्थ ईस्ट को बर्बाद किया आपने।
इसीलिए तो आपको चेंज करके लाए थे ना अजय आलोक जी कि आप लोग करेंगे।
हम तो कर रहे हैं नौ साल में, एक मिनट, नौ साल में, नौ साल में तो हमने किया है, करके दिखाया है। सिर्फ मणिपुर में प्रॉब्लम थी क्या? नागालैंड में प्रॉब्लम नहीं थी, मिजोरम में प्रॉब्लम नहीं थी, असम में बोडो उग्रवाद का समस्या नहीं था, सारी प्रॉब्लम हमने सॉल्व की है।
और अगर विपक्ष ने कॉन्स्पिरेसी कर दी तो वहां तो आपकी सरकार है, विपक्ष कैसे कामयाब हो गया, सरकार कैसे वीक पड़ गई?
बिल्कुल हम उसमें, बिल्कुल हम, एक मिनट, हम तो विफलता मानते हैं कि चार तारीख की जो हिंसा हुई उसमें हमारी विफलता है। हम कहाँ कह रहे हैं कि हमारी विफलता नहीं है, लेकिन उसके बाद ठीक करने के जो प्रयास कर रहे हैं, जो ठीक हुए हैं, उसको भी देखिएगा या नहीं, या इसी तरह से इनका इनका रुदाली आप सुनिएगा। इन्होंने क्या किया आज तक? एक सजेशन दिया ढाई महीने में सरकार को क्या करना है? राजनीतिक रोटी सेकने के अलावा किया क्या? चर्चा के लिए हम तैयार थे, चर्चा में भागते हैं, कहते हैं रूल 276, रूल 276 में संबंधित मंत्रालय का मंत्री उत्तर देता है, तो कहते हैं कि नहीं प्रधानमंत्री को लाइए।
ठीक,
आप चाहते क्या है साहब कि देश में अव्यवस्था, केओस का माहौल बने?
अब है दुबे जी, क्या चाहता है विपक्ष?
वाह,
सिर्फ कोरी सियासत चाहता है या कोई सोल्यूशन भी चाहता है?
अब समूचा देश ये देख रहा है जो रास्ता दिखाने की कोशिश करता है उसको भारतीय जनता पार्टी रास्ते से हटाने की कोशिश करती है। सुना आपने भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को? अपनी नाकामियों और पाप पर पर्दा डालने के लिए प्रतिशोध की आग में इतना जलते हैं कि जो भी एक प्रशस्त मार्ग देगा उसको मार्ग से हटा देंगे। रूल्स तक याद नहीं है। इन्होंने क्या कहा? 276। अरे नहीं साहब, टू टू टू, सुनिए, अब मैं आपके बीच में एक शब्द भी नहीं बोला।
अरे 267
रूल 176 के तहत ये राज्यसभा में षड्यंत्र ये कर रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी के ही सांसदों ने नोटिस दिया, अल्पकालीन चर्चा, ढाई घंटे की चर्चा। क्यों गृह मंत्री जी? हम तो लगातार कह रहे थे कि सर्वदलीय मीटिंग करिए, गृह मंत्री जी संज्ञान लीजिए। 50 दिन बाद गृह मंत्री जी की नींद टूटती है सर्वदलीय बैठक के लिए। 80 दिन बाद प्रधानमंत्री जी बोलते हैं, और जब बोलते हैं जब सर्वोच्च अदालत इसका संज्ञान लेती है। मैं आग्रह करना चाहता हूं कि आप इस प्रतिशोध की आग से निकलिए बाहर। हम क्यों लाए अविश्वास का प्रस्ताव? सरकार गिराने के लिए नहीं, हमारे पास संख्या बल नहीं है। हम मनोबल बढ़ाने के लिए लेकर आए क्योंकि सरकार संज्ञान नहीं ले रही थी।
मनोबल बहुत गिरा हुआ है ना।
सरकार, सरकार ने धृष्टता कैसी की सुनिए। 267 रूल में अगर राज्यसभा में चर्चा होती तो प्रधानमंत्री जी को आकर बोलना पड़ता, लेकिन उनको छवि, उनकी छवि, उनकी छवि की चिंता है।
प्रधानमंत्री नहीं, संबंधित मंत्रालय, संबंधित मंत्रालय का मंत्री बोलता है 267 में।
एक परिपाटी परंपरा से चलता है सदन, सिर्फ लिखे हुए कानूनों से नहीं।
हाँ हाँ सही बात है, नाबालिग बच्चे की जिद पे नहीं चलता है सदन, नाबालिग बच्चे की जिद पे नहीं चलता है सदन, बिल्कुल नियम से चलता है सदन, बिल्कुल।
एक अब सुनिए, नहीं मैं बीच में नहीं बोला, इतनी निराशा प्रदर्शित मत कीजिए, इतना निराश होने, दो ही लोग हैं हम लोग, आप कहीं नहीं, आप
तो मैं यही कह रहा हूं ना, जो आप कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। 267 में संबंधित मंत्रालय का मंत्री जवाब देता है, हाँ या ना, हाँ या ना, फिर प्रधानमंत्री कहां से आ गए?
आप बात नहीं, आप, आप एंकर नहीं है, आप उनसे बात कीजिए।
अच्छा एक मिनट कंप्लीट करने दीजिए, बोलिए अभय जी।
अब तर्क क्या दिया जाता है कि हमने अविश्वास का प्रस्ताव स्वीकार तो कर लिया। अरे रूल 198 के तहत अविश्वास का प्रस्ताव सिर्फ लोकसभा में लाया जा सकता है, वो इसलिए कि भारत के संविधान का आर्टिकल 75(3 ये कहता है कि सामूहिक रूप से मंत्रिमंडल उत्तरदायी रहेगा लोकसभा के लिए। तो हम लोकसभा में अविश्वास का प्रस्ताव लाना चाहते हैं और 267 के तहत राज्यसभा में चर्चा हो जाए, मगर चर्चा
अच्छा अभय जी, ऐसा नहीं लग रहा कि मणिपुर के मसले पर विपक्ष भी अपना गोल पोस्ट बदल रहा है? कभी चर्चा के लिए बोलते हैं, सरकार चर्चा के लिए राजी होती है तो फिर आप प्रधानमंत्री की मांग पर अड़ जाते हैं, गृहमंत्री बोलने को तैयार हैं लेकिन आप सुनना नहीं चाहते हैं। कोरी सियासत फिलहाल देश के सामने है, संसद ठप है, ना मणिपुर पर जवाब मिल पा रहा है ना किसी और मसले पर।
नहीं नहीं नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी भ्रम फैलाती है। हमने पहले दिन से अपना स्टैंड साफ रखा है कि आप रूल 267 के तहत राज्यसभा में चर्चा कराइए, उसमें वोटिंग होती है, अकाउंटेबिलिटी फिक्स। क्या प्रधानमंत्री जी को बोलने के लिए हम क्यों कह रहे हैं, हम क्यों विवश करना चाहते हैं कि लोकसभा में आए, ताकि अकाउंटेबिलिटी फिक्स हो, ताकि इस बात का निर्धारण हो सके कि प्रधानमंत्री जी ने अगर 80 दिन तक संज्ञान नहीं लिया तो वहां परिस्थितियां बिगड़ी। और यह सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी के वहां के प्रतिनिधियों ने यह बात मुखरता से कही है कि प्रधानमंत्री जी अगर समय पर संज्ञान ले लिया होता तो यह हालात नहीं।
ठीक है, ठीक है,
और ये झूठ बोल रहे हैं कि वहां पर हाई कोर्ट के पहले से, हाई कोर्ट के पहले से हिली एरिया में बहुत बड़ा अतिक्रमण के नाम पर लोगों को हटाया जा रहा था। वहां दोनों समुदायों में शांति स्थापित थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी करती ही यह है पोलराइजेशन, जहां आप चले जाइए। मुझे दुख इस बात का है कि जब देश बेबसी में होता है और प्रधानमंत्री जी से अपेक्षा की जाती कि बोलिए, कश्मीर में पंडितों का कत्ल हो, प्रधानमंत्री जी ट्वीट तक नहीं करते।
अभय दुबे जी, हाँ
देश के अलग-अलग शहरों में दंगे हो, प्रधानमंत्री जी नहीं बोलते। मणिपुर हिंसा की आग में जलता है, प्रधानमंत्री जी मौन साधे रहते हैं।
ठीक है, लेकिन फिर देखिए सेलेक्टिव अप्रोच पर भी चर्चा हो जाएगी अभय दुबे जी कि जब राजस्थान या पश्चिम बंगाल की बात होती है तो खामोश हो जाता है विपक्ष, वहां पर आप लोग ट्वीट नहीं करते हैं और आरोप लगाने लगाने लगते हैं कि तो हम मणिपुर की चर्चा करने लगे तो आप पश्चिम बंगाल या राजस्थान को लिया, सबकी चर्चा होगी ना।
क्यों प्रधानमंत्री? देखिए, एक, एक बात साफ कह दूं, हर प्रांत में हर व्यक्ति को, हर राजनीतिक दल को अधिकार है कि मुखरता से इन बातों को उठाए। ये स्वाभाविक रूप से बेटियों के रक्षा होनी हर प्रांत में चाहिए, लेकिन मैंने तो नहीं कहा कि सबसे ज्यादा क्राइम रेट असम का है 168, उसके बाद हरियाणा का है। उनसाठ हजार महिलाओं के खिलाफ अपराध उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा होते हैं। 12 साल लगातार मध्य प्रदेश बलात्कार में नंबर वन रहा, साठ हजार बलात्कार की घटना हुई, अट्ठावन हजार एबडक्शन के मुकदमे। लेकिन ये बात, लेकिन एक मिनट, एक, एक मिनट, मैं,
अभी भी आपको वही प्रदेश याद है, मैं ये पूछ रही हूँ आपसे अभय जी, बस एक सेकंड, मैं ये पूछ रही हूँ, अभी भी आप उन्हीं प्रदेशों की चर्चा कर रहे हैं जहां आपकी सरकार नहीं है, जहां आपकी सरकारें होती हैं कि अकाउंटेबिलिटी खत्म हो जाती है।
मैं इसलिए मेरी, मेरी नहीं, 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 देखिए ये प्रश्न मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस दायरे का प्रश्न नहीं है मणिपुर का। मणिपुर की गंभीरता को हमको समझना होगा। मणिपुर की हिंसा इसलिए तुरंत रुकनी चाहिए कि वो चीन और म्यांमार की सीमा से भी लगा है।
ठीक है,
दूसरे देश हस्तक्षेप नहीं करें प्रधानमंत्री जी, ये हमारी प्राथमिकता होना चाहिए कि वहां शांति बहाल हो।
चलिए जवाब ले लूं मैं।
भाषण, भाषण हो गया?
ठीक है,
और, और इतनी, इतनी हत्याएं, साठ हजार लोग वहां कैंपों में
अच्छा भाषण हो गया, कितना भाषण देंगे
अच्छा मैं जवाब ले लेती
रहने के लिए बाध्य हैं।
भाई?
हूँ, रुक जाइए अब।
चार हजार
अजय आलोक जी रुक
अरे कितना भाषण दीजिएगा?
चार हजार ऑटोमेटिक वेपन मणिपुर में लूटे गए प्रधानमंत्री जी।
जाइए, एक सेकंड रुक जाइए। अब अभय जी एक सेकंड, ऐसे तो नहीं हो सकता ना अजय आलोक जी, जैसे आप चर...
ये सवाल
एक सेकंड रुक जाइए, जैसे आप करना चाह रहे हैं कि मणिपुर पर अगर कोई बात कर रहा है, मणिपुर पर अगर विपक्ष सवाल कर रहा है तो आप कहेंगे नहीं देखिए, आप पश्चिम बंगाल देखिए, आप राजस्थान देखिए। मणिपुर की स्थिति गंभीर है तो चर्चा पहले उस पर जरूरी है कि नहीं?
बिल्कुल जरूरी है। लोकसभा में गृह मंत्री ने क्या कहा सहकारिता बिल पे चर्चा करते हुए ऑन रिकॉर्ड्स का कि मैं सिर्फ मणिपुर पे बोलूंगा और किसी राज्य का नाम नहीं लूंगा, चर्चा करिए, आपसे आग्रह है, गृह मंत्री ने कहा। और गृह मंत्री जब 4 मई के बाद जब मणिपुर में जाके 6 दिन रहे, 3 दिन रहे वहां पे मणिपुर में, तो क्या बिना प्रधानमंत्री के मर्जी के गए? आपने सपरंग यूपीए की सरकार समझा हुआ है क्या कि बिना प्रधानमंत्री के मर्जी के सब मंत्री अपने इधर से उधर डफरी बजाते थे? ऐसी सरकार नहीं है हमारी। जो कुछ होता है प्रधानमंत्री के निर्देश के अनुसार ही होता है। अब दूसरी बात आते हैं, ये कह रहे थे कि हमारे भाजपा के प्रतिनिधियों ने कहा और तब भी हमने एक्शन नहीं लिया। एक्शन नहीं लिया तो वहां पे क्या गृह मंत्री क्या करने गए थे? मणिपुर की हवा खाने गए थे आपकी तरह, राहुल गांधी की तरह? वहां दो दो स्पेशल एडवाइजर क्यों नियुक्त हुए हैं? वहां पे सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस की नियुक्ति सात मई से क्यों शुरू हो गई? सदन तो नहीं चल रहा था। वहां हिंसा में कमी कैसे आई? अठारह जुलाई के बाद से वहां पे एक भी मृत्यु नहीं हो रही है, दोनों समुदाय के बीच में बातचीत हो रही है। आप पेट्रोल, आग में पेट्रोल डालने का काम करना चाहते हैं। हिल और प्लेन्स में डिवाइड किया आपने, नेहरू की ऑटोबायोग्राफी में लिखा हुआ है, पढ़िए जाके नेहरू जी की अपनी किताब कि Manipur is a place where hill and plains are divided on the lines and Britishers have done it, और आपने उसको कंटिन्यू किया। अफीम की खेती किससे, किसके काल में शुरू हुई थी? आईबीबो सिंह के काल में अफीम की खेती पहाड़ी में करना शुरू किया। कुकियों को किसने लाया, किसने बसाया? आप लोगों ने किया। हर चीज की समस्या की जड़ में तो आप हैं। आज उस समस्या को हम सॉल्व कर रहे हैं। पीएम हर तरफ से। एक प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो पिछले नौ साल में पचास बार नॉर्थ ईस्ट का दौरा कर चुका हो, ताकि हर राज्य शांत हो। जिम्मेदारी हमारी है, सरकार हमारी है।
लेकिन इन सबके बावजूद एक ऐसी घटना हो गई ना अजय आलोक जी, जिसने पूरे देश को कलंकित कर दिया, पूरे देश को शर्मसार कर दिया।
निश्चित, निश्चित तौर पे इसमें कोई शक नहीं है कि पूरे देश को कलंकित किया, अब पूरा देश शर्मसार है और पीड़ा से भरा हुआ है। लेकिन जो हो गया सो हो गया, अब आगे ये ना हो उस पर देखा जाए और उसके लिए काम किया जाए।
हम्म अठहत्तर दिन अठहत्तर दिन थे अजय आलोक जी, किसी को पता नहीं चल पाया कि वहां महिलाओं के साथ क्या हुआ है। मुख्यमंत्री का बयान उसके बाद जो आया वो और ज्यादा सर झुकाने वाला था, और फिर मुख्यमंत्री पर आप लोगों की चुप्पी।
देखिए, एक मिनट, मुख्यमंत्री पे कोई चुप्पी नहीं है। मुख्यमंत्री अपना काम कर रहे हैं और केंद्र सरकार के साथ समन्वय में बैठ के काम कर रहे हैं। नी जर्क रिएक्शन से सरकारें नहीं चलती हैं और परिस्थितियां नहीं बदलती हैं। आपको ये नी जर्क रिएक्शन नहीं, अभी वहां पे सिचुएशन संभालने का वक्त है और मुख्यमंत्री वहां सिचुएशन संभाल रहे हैं। ये मत भूलिए कि इसी मुख्यमंत्री के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने दोबारा चुनाव जीता, जनता का मैंडेट जीता, इकतीस से ज्यादा सीटें जीती हैं इसी वीरेंद्र सिंह के नेतृत्व में।
ठीक,
चिड़े यहाँ पे जलन इस बात की है। और आज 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 आ, भाई कोई गलती पे पर्दा डालेगा ही नहीं।
सीटें जीती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं ना कि उनकी गलतियों पर पर्दा डाल दिया जाएगा। मैं मैं इस सवाल का जवाब लूंगी, एक छोटा सा ब्रेक मुझे लेना है, मैं आऊंगी अभिजय आपके पास, एक छोटा सा ब्रेक।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।